Friends, welcome to my channel. आज हम आपको बताने जा रहे हैं Veg Chowmein. ये काफ़ी इजीली तरीके से बन जाता है, घर पे कोई भी इसे काफ़ी आसानी से बना सकता है और इसकी सामग्री भी आपको बाज़ार में काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। इसे हमने कैसे बनाया है और इसे बनाने के लिए हमें किन किन सामग्री की ज़रूरत पड़ी है वो हम आपको बनाकर दिखा रहे हैं। तो चलते हैं चाउमीन बनाने। फ्रेंड्स, Veg Chowmein बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत होगी चाउमीन की। चाउमीन हमने दो सौ ग्राम रखा है। दो सौ ग्राम चाउमीन के साथ हमें चाहिए एक मीडियम साइज का प्याज, जिसे हमने इस तरह से छीलकर धो लिया है और काट लिया है। एक गाजर, हमने इसे भी अच्छी तरीके से धोकर काटा है। एक शिमला मिर्च, हमने इसे भी काट लिया है। और ये एक छोटी कटोरी के लगभग हमारा Cabbage है, इसे भी हमने काट लिया है इस तरह से। और उसके साथ साथ हमें जो सामग्री चाहिए वो है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, टू टेबल स्पून लगभग लगभग ऑयल चाहिए हमें। और हमें टू टेबल स्पून soya sauce की ज़रूरत है, वन टेबल स्पून हमें चिल्ली सॉस की और हाफ टेबल स्पून हमें चाहिए टमाटो केचप। इन सभी की ज़रूरत है हमें। और इसके साथ साथ हमें वन टीस्पून कूटी हुई काली मिर्च और हाफ टी स्पून शुगर की भी ज़रूरत होगी। इन सभी सामग्रियों को मिलाकर हम चाउमीन बनाएंगे। सबसे पहले चाउमीन बनाने के लिए हम चाउमीन को पकाएंगे। उसके लिए हम पानी उबालेंगे। हमने इस तरह से पानी गर्म करके इसमें हम ऑयल डालेंगे और उसके बाद हम इसमें चाउमीन को ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, इसे अच्छी तरीके से हम उबाल लेंगे। इसमें हमने थोड़ा सा नमक भी ऐड किया है ऑयल के साथ। फ्रेंड्स, हमारा चाउमीन पक चुका है। अब हम इसे ठंडे पानी से धो देंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। हमने चाउमीन को धोकर थाली में रख दिया है। फ्रेंड्स, चाउमीन बनाने के लिए हमने कढ़ाई को गर्म कर दिया है। इसमें हम लगभग दो टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। हम लहसुन डालेंगे। लहसुन को हम हल्का सा ब्राउन करेंगे। इसे ब्राउन करना ज़रूरी होता है। इसके बाद हम प्याज को डालेंगे और हल्का सा भूनेंगे। इसे ज़्यादा देर नहीं करना है, सिर्फ आधा सेकेंड।
अब हम इसमें Cabbage, गाजर और शिमला मिर्च को ऐड कर रहे हैं और हाई फ्लेम पे एक दो मिनट, एक मिनट से भी कम समय हम इसे मिलाएंगे। अब हम इसमें काली मिर्च का पाउडर, जो हमने आपको क्वांटिटी बताया है, सोया सॉस, चिल्ली सॉस और टमाटो केचप को ऐड करेंगे। हमने इसमें काली मिर्च और जितने भी हमने पेस्ट बताया था वो हमने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें चौमी को ऐड करेंगे। अब चौमी को अच्छी तरीके से इस पर कोट करेंगे। इसे हम दो चम्मच की सहायता से मिलाएंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ी सी चीनी हमने जो आपको बताया था वो ऐड करेंगे। ये हमारा Chowmi बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, हमारा Veg Chowmein बनकर तैयार हो गया है। ये देखने में खूबसूरत है और खाने में काफ़ी टेस्टी होता है। तो फ्रेंड्स, आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। अपने घर में भी बनाकर इसे ट्राई कीजिए। अपने फ्रेंड्स को भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो देखने के लिए आपका thanks.